तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि आजकल विवादों की सीरीज चल रही है और नित नए एपिसोड जोड़े जाते हैं। हाँ, वो क्या है कि अब दो चैनल पे आता है, जैसे कोई प्राइम पे आए, नेटफ्लिक्स पे आए एक ही सीरीज, तो सीरीज में बस थोड़ा सा अंतर होता है, बेसिकली उनका मकसद एक होता है। हुँ? आप सारे लोग जानते हो कि बग्गा और हमारी बड़ी जिज्जी और अब तो ऑफ कोर्स बग्गी इन सारी चीज़ों में शामिल हो चुकी है। जहाँ छुटकन्नी इन तीनों से अलग है, वहाँ पर हमारे बग्गा, बड़ी जिज्जी और बग्गी तीनों की भाई साहब एकदम वाइब मैच कर रही है। हम्म बग्गा तो आप देखेंगे टाइम टाइम पे मम्मी जी को कैसे विवादित चीज़ें बुलवाता रहता था, है ना। तो अब फिर से जब से पटना आए हैं सारे के सारे, कुछ ना कुछ रोज एक वीडियो आ जाता है विवादित। तो ऐसे ही एक विवादित वीडियो फिर से आ चुका है, नहीं दो आ चुके हैं। पहले हम एक के बारे में बात करेंगे। एक विवादित वीडियो आया पतियों के बारे में जानकारी इकट्ठा करने की, आपके पति कैसे मैनेज करते हैं, आप शादी को कैसे मैनेज करते हो, चाहे वो नौ साल का हो या फिर नौ महीने का हो, है? ये वाला सीन। तो ये वाला सीन लेके आई है स्क्रिप्ट राइटर हमारी जिज्जी, मतलब हमारी बड़की जिज्जी। किसके साथ? ऑफ कोर्स आपको पता है झटियंका की फेवरेट। अच्छा हाँ, बग्गी अब फेवरेट लिस्ट में आ गई, आपको पता है, हाँ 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 फेवरेट बन चुकी है। और उसी प्रकार से बग्गी की फेवरेट ननद जो भी है कौन है? झूठी अंका। हाँ हाँ हाँ। अब उसने देखो कल परसों में उसने एक चीज़ बोल दी थी कि देखो मुझे ना इधर भी रहना है उधर भी रहना है, इधर तो मैं कुछ दिन के लिए रहना तो मुझे उधर ये ताम्र, तो फिर मैं दोनों जगह वाइब मैच कर लेती हूँ टाइम टाइम पे। तो देखिए दर्शकों, कोई यहाँ बेवकूफ़ तो है नहीं, है ना। सबको पता है कि आखिरकार ये टाइम टाइम पे वाइब मैच करने वाली बात का क्या मतलब है। वैसा फैसला बग्गी की आंखों से आप स्पष्ट लगा सकते हैं। और बग्गा की और बड़ी जिज्जी की अब जमने वाली है, क्योंकि ऑफ कोर्स बग्गा की बीवी बिल्कुल वैसी है जैसी हमारी बड़कन्नी जिज्जी है। तो हे एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। बग्गा और हमारी जिज्जी, और आप सबको पता है कि <laughs> हमारी प्यारी बग्गी न्यू एंट्री, जिसको नौ महीने हो चुके हैं आए, मतलब नौ महीने में सारी चीज़ें आप सबको आखिरकार पता चल ही गई, वरना बहुत सारे लोग तो गलत फहमियों के शिकार ही हो गए थे। प्यारी बग्गी, भोली बग्गी, छुटकन्नी अत्याचार करे है बग्गी पर। अब पर धीरे धीरे लोगों के रवैये चेंज हो रहे हैं कि भाई साहब छुटकन्नी थोड़ा गुस्से वाले दिमाग की है, शॉर्ट टेम्पर्ड है, और भाई उसी का भुगतना उसको भुगतना पड़ रहा था इतने दिनों तक। बग्गी मीठा काट के कब निकल के चली जाती थी और छुटकन्नी कब निशाने पे आ जाती थी, किसी को पता ही नहीं चलता था। हुँ? तो भाई चलो आज का रंगारंग कार्यक्रम शुरू करते हैं। का ही बताएं, काश कि पहले हमारी छुटकन्नी जिज्जी होश में आई होती। तो बेसिकली जो एपिसोड आया है वो पहले जो बग्गी का चैनल है उस बग्गी के चैनल पे पहला एपिसोड आया है। और हाँ, एपिसोड का जो टाइटल है शादी का experience nine years versus nine month. Oh my god, क्या क्या बदल जाता है इसमें।
तो भाई पहले जो वीडियो की शुरुआत होती है एज इट इज़ दुनिया भर की बात है, ये वो इधर उधर की बग्गी शुरू करती है कहानी, और उसके बाद फिर बैठते हैं दोनों, कौन अच्छा सोफे पे बैठे हैं और पीछे वो वही वाला रंग बिरंगा एक पौधा रखा हुआ है और पीछे पर्दे लगे हैं। खैर पर्दे लगे हैं और पर्दे के आगे दो लड़कियां बैठी हैं। ऑफ कोर्स हमारी जीजू को अगर महिला बोल दो तो गुस्सा आ जाती है, इसलिए दो लड़कियां शेयर कर रही हैं अपने पतियों का नेचर। हम्म बग्गी शुरू करती है कि भाई दीदी आप बताओ ना कि मतलब नौ साल, वैसे पहले डिस्कशन हो गया था कि क्या पूछना है क्या नहीं पूछना है, क्योंकि पहले वैसी भूमिका बांधी जाती है। फिर बग्गी पूछती है कि वैसे आप मुझे बताओ ना कि आपका जो नौ साल का ये शादी का टाइम था तो कैसे आपने एक दूसरे को समझा, कैसा रहा आपका रिलेशन, हम्म स्टार्टिंग में क्या होता था। भाई आपको जानकर हाँ वैसे कुछ ऐसा नहीं हुआ होगा कि भाई जिज्जा जी ऐसे हैं, हैं बग्गा ऐसा है, क्योंकि हम सबको पता था कि कहीं ना कहीं जितना बग्गी तड़पती है बग्गा के लिए, बग्गा उतना नहीं है। बग्गा एटीट्यूड में नाराज होकर बैठ जाता है और बग्गी कोशिश यही करती है कि भैया जैसे लड़ाई झगड़ा हुआ है आपस में, हालांकि बग्गी खुल के नहीं बोल पाई, वजह क्या होती है। एक वजह उसने ज़रूर बताई थी कि देखिए ना दीदी, जैसे मेरे मायके वाले कुछ देते हैं तो ये हमेशा मना कर देते हैं। उसने दो तीन बार ये बात रिपीट करी तो उसमें कई बार हमारा कहा सुना हो जाता है कि भाई वो मेरे मायके वाले हैं, प्यार से देते हैं तो क्या हम उनका प्यार एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लेकिन ये बिल्कुल मना करते हैं। तो दीदी मेरी बोलती है अब इस बात में मैं क्या बोलूँ, काहे दीदी काहे नहीं बोलोगी, अरे आपको तो बोलना चाहिए भाई, अपनी छोटी बहन की रिश्ते में तो लेन देन पे आपने बड़ा बड़ा विवाद बनाया है। भाई साहब इस प्रकार की आपने बातें करी हैं कि का ही बताएं। छोटी छोटी खुशियों में जब घर में एक छोटा बच्चा आता है कितनी खुशी होती है, उसको लेकर तुमने दहेज और न जाने का का बोला है, अब नहीं बोलोगी, अब मैं क्या बोलूं, ये कैसा, ये तो भाई पॉलिटिशियन ऐसा जवाब देते हैं, क्योंकि आपकी वजह से एक हंसता खेलता परिवार अलग हो चुका है। क्यों? क्योंकि आपको कूड़ा कचरा कीचड़ मम्मी जी के साथ करना होता था, आप ये सारे जज्बात व्यक्त करते थे जहाँ पे एक बड़ी बहन का आपको फर्ज निभाना चाहिए। भाई हम सबको पता है कि कहीं ना कहीं शादी में सामंजस्य बिठाने में समस्या होती है स्टार्टिंग में, सबको पता है। आप कितने भी बड़े घर की बहू हों, कितने छोटे घर की हों, मीडियम क्लास की हों, कहीं की भी हो, मैटर नहीं करता। ये होता ही होता है कि आपको भुगतना भुगतना ही है और सारे के सारे इस चीज़ को मैनेज करते हैं। लेकिन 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 हमारी <laughs> छोटकन्नी जिज्जी की ज़िंदगी में जब उतार चढ़ाव आए, जल्दबाजी की शादी थी वो बात दूसरी थी, लेकिन घर के बड़े बुजुर्गों का कुछ रोल तो होना चाहिए था। वहाँ पर दीदी ने इतनी सारी चीज़ें बोली हैं, हर चीज़ में उनको जलन, ईर्ष्या भाव, हर चीज़ में टंगड़ी अड़ाना, और यहाँ पर कितनी प्यारी बन रही है, कितनी इनोसेंट बन रही है कि और अब इसमें मैं क्या बोल सकती हूँ, ये तो तुम्हारा व्यक्तिगत मामला है। क्यों?
मेरी Chhoti didi का मामला व्यक्तिगत नहीं था। ankush agnihotri का आपसे क्या कोई मतलब ऐसा वो कोई बॉन्ड था जहाँ पे आपका बिल्कुल फैमिली वाला था? वो भी तो उस घर का दामाद था, उनकी फैमिली में आप काहे घुसी? वहां पर तो आपको हर चीज ऑन कैमरा रिकॉर्ड करना होता था, और यहाँ बग्गी को बोल रही हो कि भाई मैं क्या बोलूं। तो यहीं पे आप देख लीजिए हमारी डबल स्टैंडर्ड वाली दीदी को, ज्यादा साल नहीं हुए हैं दीदी, 2020-21 में चली जाइए, आपको समझ में आ जाएगा जो अभी बोल रही हो। खैर अगर अभी तुम चेंज हो गई हो तो अच्छी चीज़ है, कम से कम बग्गा बग्गी की जिंदगी में। <laughs> छोड़ो यार, वो तो ऑन कैमरा ये सारी बातें हैं, है ना। फिर बग्गी को एकदम से याद आता है कि मतलब दीदी आपकी मतलब आप कौन मनाता था, आप लोगों में लड़ाई होती थी तो कौन मनाता था स्टार्टिंग स्टार्टिंग में? दीदी पहले तो थोड़ा सा कुछ आती हैं, फिर बोलती हैं कि बस नॉर्मल छोटी छोटी बातों में हमारी लड़ाई झगड़े हो जाते थे और कई बार ये नहीं मनाते थे, तो फिर मैं इमोशनल हो जाती थी, गाने चलाती थी सैड सॉन्ग, तो फिर मैं ही जाके सॉरी बोल देती थी। मतलब हमारे नोना जिज्जा भी इस प्रकार के बिहेवियर के मालिक हैं बुद्धिजीवी समाज में कि भाई एक औरत जब तक नहीं सॉरी बोलेगी ना तब तक मैंने गो हर्ट होता रहेगा, मैं क्यों सॉरी बोलूँ, इसको ही सॉरी बोलना चाहिए। सेम चीज़ बग्गा तो एटीट्यूड में इसलिए रहता है क्योंकि उसको पता है कि बग्गी को भाई साहब लत लगी है और वो बिल्कुल भी मेरे बिना नहीं रह सकती है। बग्गा जो भी बातें करता हो, अब अंदर की चीज़ें तो बग्गी ने नहीं बताई किस तरीके से बग्गी एकदम इमोशनल हो जाती है और चुप्पे चाप माफीनामा प्रस्तुत कर देती, चाहे गलती हो चाहे ना। बग्गी ने ये बोला कि अक्सर मैं ही ये करती हूँ। हम्म, वाह जी वाह, तो ये बग्गे का रवैया है और नोना जीजा का भी सेम रवैया पहले हुआ करता था। अब दीदी ने पूरी बात तो खुल के नहीं बताई है, तो यहाँ पर नाइन मंथ वाली स्टार्टिंग से अपनी कंपेयर कर रही है। जी जी के जो नाइन मंथ पुराना रिश्ता था पिछले ज़माने में, मतलब अगर कुछ साल पहले जाएं, नौ साल पहले दीदी के हिसाब से, है ना, तो भाई साहब ऐसा ऐसा था। हम्म, अब आते हैं दोनों दूसरे टॉपिक पे। मतलब तारीफों के पुल आजकल बांधने में हमारे बड़कन्नी जीजी माहिर हो चुकी है। तो बोल रही थी कि यार ये जब से आई है, सुबह उठ के आती है और फिर तब तक मैं यहाँ लेटी होती हूँ या बैठी होती हूँ, तो हम लोग बहुत सारी बातें करने लग जाते हैं। और हाँ, बातें मतलब चुगलियाँ नहीं, लेकिन बग्गी इस चीज़ से सहमत नहीं दिखती है। हमारी बग्गी तो वही दीदी का भी तो असली चेहरा सामने लाएगी अगर दीदी बग्गी का ला रही है तो। बोलती ही नहीं, अगर दो लड़कियां बैठी होती हैं तो चुगलियां भी तो हो ही जाती हैं, क्योंकि ऑफकोर्स जहाँ दो लड़कियां होंगी वहाँ चुगलियां तो होंगी। तो बग्गी चुगलियां किसकी करती हो, छोटी ननद रानी की या मम्मी जी की? सोच समझ के चुगलियां करना, क्योंकि बड़कन्नी जिज्जी किसी की सगी आज तक नहीं हुई है। याद रखना, मीठा बन के ऐसा काटती है ना कि तुमको समझ भी नहीं आएगा। कुछ छह दिन आई हो, इधर रही रही हो तो भल भलाए मत जाना। वैसे बग्गी को सिखाने की जरूरत थोड़ी है, बग्गी तो पहले से बहुत ज़्यादा समझदार है। हम्म, ऑन कैमरा ये जो सारी चिट चैट चल रही है, इससे बहुत कुछ स्पष्ट हो गया है सब्सक्राइबर्स।
लेकिन बड़कन्नी जिज्जी हमारे बहुत सोच समझ के चीज़ें बोल रही थी, क्योंकि नोना जिज्जा ऑफकोर्स देखेंगे कहेंगे ए तूने ये क्या करा है? तो दीदी बोली कि हाँ यार स्टार्टिंग में जब ऐसी चीज़ें होती थी तो मैं क्या दूसरी तरफ मुंह घुमा के रोने लग जाती थी, लेकिन फिर यार रोते रोते भी ये नहीं मनाते थे, तो फिर मैं ऐसे जो है इनको घूम के फिर सॉरी बोलती थी। लेकिन हाँ कोई ऐसी बड़ी बातें नहीं होती थी, छोटी छोटी बातें होती थी, तो मैं रोने भी लग जाती थी और घूम के सॉरी भी बोल देती थी। सोच समझ के दीदी, नोना जीजा की रडार में अगर आ गई तो फिर से सॉरी बोलना पड़ जाएगा। वैसे अब हमारी जिज्जी नहीं बोलेगी सॉरी, क्यों? क्योंकि अब वो इंडिपेंडेंट है, नोना जीजा से बराबर लड़ लेगी। ऐसे कैसे नोना जीजा? अगर तुम ऐसा सोच रहे हो ना तो तुम गलत सोच रहे हो। सौ की सीधी बात नक्को बकवास। आज भी हमारी जिज्जी झुठियंका जिज्जी नोना जीजा के विरुद्ध नहीं जा सकती और यही अंतिम सत्य है। वो बात दूसरी है कि अपनी ही सगी बहन को उसके पति के खिलाफ कैसे करना है, उसके खिलाफ कैसे भड़काना है, उसकी क्या क्या कमियां गिनानी है, वो उसने बहुत ही अच्छे तरीके से किया। बस यही है कि भाई अब उनने कैसे मान लिया वो यहाँ पर उनको समझना चाहिए था चीज़ें, लेकिन मैडम ने समझा नहीं। पर सच यही बात है कि आज भी नोना जिज्जा के बिना मर्जी के हमारी झूठियंका जिज्जी एक सिंगल सिंगल फैसला नहीं ले सकती। क्यों दीदी, सच बोला ना? और ऐसा ही होना चाहिए हस्बैंड वाइफ में यार। भैया तीसरे की एंट्री तो पॉसिबल ही नहीं है। हाँ अगर कोई अपना विचार देना चाहता है दे सकता है, पर तीसरे की बात को मान करके आपस में लड़ाई झगड़ा करके ये तो बेवकूफ़ ही लोग कर सकते हैं, जो कि ऑफकोर्स हमारी परेतिन जिज्जी ने किया। अब बड़ी जिज्जी हमारी इतनी बेवकूफ़ थोड़ी है कि भाई किसी के चक्कर में अपनी लाइफ स्पॉइल कर लेगी। तुम्हें क्या लगता है कि हमारी बड़कन्नी जिज्जी की लाइफ एकदम फूलों पे रखी मिली? ऑफकोर्स नहीं भाई साहब, बिल्कुल भी नहीं। चाहे वो जेठ जेठानी की बात हो या फिर ससुर जी की हो या नोना जिज्जा की हो। नोना जिज्जा का ऑन कैमरा आपने इतना कुछ रवैया देखा नहीं, अब तो खैर आते नहीं, पहले जब आते थे इतने टेंट्रम नहीं करते हैं जितना ankush agnihotri परेतिन जिज्जी के करते थे। शायद वही चीज़ें नहीं भाई होंगी या फिर जो भी है, पर सच्चाई यही है कि भाई आज भी हमारी जिज्जी, तीसरी बार बोल रही हूँ, आज भी हमारी जिज्जी नोना जिज्जा के खिलाफ नहीं जा सकती। समझ में आया? यही सच है। लेकिन अपनी बेचारी बग्गी कहती है कि कई बार ये तो मुझे पैम्पर कर लेते हैं, लेकिन कई बार ना मैं चाहे जितना रोती रहूँ रोती रहूँ, लेकिन इस पत्थर दिल बग्गे पे असर ही नहीं पड़ता है। हम्म फिर मैं ही गिड़गिड़ा के, एक तो रो भी रही होती, फिर गिड़गिड़ा के जाके सॉरी भी बोलती है। बग्गे एक तो तुमको इतनी सोनी कुड़ी मिली है, मतलब वो उसकी तारीफ ना करो तो वो भी तो बुरा मान जाएगी, मैं सोनी हूँ मैं सोनी हूँ। मतलब कहने का ये तात्पर्य है बग्गे कि एक तो आपको इतनी सोनी कुड़ी मिली है, उसके बावजूद तुमको उसकी कदर नहीं है, हैं? वीडियो भी बनाए के दे, तुम्हारा भाई रेवेन्यू भी वही जनरेट कर रही है, बिजनेस तुम्हारा उसी ने हैंडल कर रखा है। तुम तो आजकल बस कहीं बैठे सोफा पे या बिस्तर पे सो रहे होगे और वो ननद के भा, भाभी ननद भाभी दोनों बैठ बैठ के वीडियो बना रही वैसे भी बग्गी का योगदान तुम्हारे यूट्यूब चैनल में कितना है सबको पता है हुँ? उसके बावजूद इस बंदे के एटीट्यूड देख लो मतलब आज बग्गी के मुँह से सच्चाई निकल गई कि ये पत्थर दिल आदमी उससे गिड़गिड़वाता तक है हुँ? और दिखाने में कितनी चीजें दिखाता है, मैं तो ऐसा हूँ, मैं तो वैसा हूँ, मैं बिल्कुल आपकी बेटी को ऐसे रखूंगा, बिल्कुल भी परेशान नहीं करूंगा हुँ? यही सारी चीजें, यही सारी सच्चाई आज दिख रही दीदी की चालाकी देखिए, मतलब पॉडकास्ट में सब बताए भी जा रही नोना जीजा के बारे में, फिर बोलती है कोई भी बात नहीं होती, मतलब कोई भी बात नहीं होती, छोटी छोटी बातें होती हैं, ऐसी बातों में तो कुछ होता ही नहीं है। जैसे कि किसी से किसी के सामने तेज आवाज में बात कर ली या डांट दिया तो बुरा लग जाता है, या फिर छोटी छोटी बातें। और बग्गी भी बड़ी एक्सपर्ट, हाँ दीदी मेरी भी सेम सेम ही बातें होती हैं, मतलब बिल्कुल ऐसा ही होता है जैसे आप बता रही हो, मतलब बातें कुछ भी नहीं होती हैं फिर भी चीज़ें बुरी लग जाती हैं। ओ वाह वाह वाह, इसीलिए कहा था कि ननद और भाभी की वाइफ वाकई में सेम सेम है, मैच कर रही हैं। हाँ, बातों बातों में जब दहेज की बात बग्गी ने बोला तो भाई दीदी ने कहा अब इसमें मैं क्या बोलूं, लेकिन अपना ज़रूर बताइए कि ऐसा नहीं है कि बग्गा बोलता नहीं था, हालांकि उस टाइम बग्गा छोटा था, लेकिन फिर भी ये बिल्कुल स्ट्रिक्ट हो जाते थे कि नहीं मुझे पैसे या फिर कुछ भी नहीं चाहिए, मैं दहेज के सख्त खिलाफ हूँ, हैं। इसलिए तो भाई अंकुश के यहाँ पर अगर बच्चे के कपड़े लत्ते मिठाइयाँ तक भी गई तो वो दहेज में गिनी गई, क्योंकि नोना जीजा ने तो भाई मिठाइयाँ तक भी ना ली होंगी, हैं, मिर्ची विर्ची खाए पानी वानी पी लिया होगा, सख्त खिलाफ थे, तभी तो हमारी दीदी ने इस तरह का उत्पात मचाया भाई साहब। लेकिन फिर दूसरा सवाल ये आता है बग्गी का दंदनाता हुआ कि आप बताइए कि आपको कौन सी लाइफ अच्छी लग रही थी, ये वाली या पहले वाली। फिर बग्गी की जो सवाल है वो बग्गी का सवाल पूरे तरीके से दीदी अंडरस्टैंड नहीं करती है, बोलती कौन सी कौन सी लाइफ के बारे में तुम जानना चाहती हो। फिर बग्गी अपनी बोलती शादी से तुरंत पहले वाली और फिर शादी के बाद वाली और फिर अभी वाली, इन तीनों में बताओ। तो इतनी देर में भाई बग्गा बार बार वो वर्किंग जो लेडी हैं वहाँ पे हाउस हेल्पर, उनसे बार बार पराठा रोटी और पता नहीं क्या क्या पूछ रहा था, डिस्टरबेंस हो रहा था, तो क्लियरिटी नहीं आ पा रही थी। और दीदी सोच रही थी मैं कौन सा जवाब दूं तो नोना जीजा को आपत्ति ना हो। हम्म फिर दीदी ने बोला कि यार देखो शुरुआत शुरुआत में अंडरस्टैंडिंग में बहुत समस्या लगती है, उसमें कई लोग शामिल हो जाते हैं, लॉज की तरफ के, अपनी मायके की तरफ के, बाकी लोग। तो बग्गी ने पूछा फिर आप कैसे मैनेज करते थे, सब आराम से कैसे होता था? बोला मतलब हमें लगता है कि दूसरों की वजह से हो रहा है, पर वो हो ही जाता है, जब सर पे आता है तो हो ही जाता है। एक भी चीज़ दीदी ने नहीं बताई, पूरे तरीके से सवाल को बस घुमा दिया। बग्गी पूछना ज़रूर चाहती थी कैसे मैनेज करती थी जब मेरा मन मुटाव छोटी अंका की छोटी बहन से होता है या फिर मम्मी जैसे कुछ चीज़ें नहीं पूरी होती हैं तो कैसे सारी चीज़ें करती थी, मैं उससे कंपेयर कर लूँगी। लेकिन हमारे जिज्जी ने पूरे तरीके से अपना दिमाग में बैठा रखा था कि मैं समझ रही हूँ तू क्या चाहती है, लेकिन मैं वो चीज़ तुझे दूंगी नहीं। फिर चीला उला का सिलेक्शन बग्गा करने लगा, यहाँ तक पहुंची बात।
हाँ जी, तो इतने में बग्गे ने भी अपना एक सवाल पूछ लिया कि भाई बग्गी बता, तेरा का दिल यहाँ ज़्यादा लगता है या बटालम ज़्यादा लगता है? बग्गी ने बोला अब इसमें मैं क्या बताऊंगी, ऑफ कोर्स बटाला। लेकिन फिर कौन सी लाइफ अच्छी थी, उसमें बग्गी ने कॉलेज लाइफ सेलेक्ट किया है ना। लेकिन दीदी ने कहा ना मेरा कॉलेज लाइफ कुछ खास वास नहीं था, मुझे जॉब लाइफ ज़्यादा पसंद थी। कौन सी वाली? जब जीजी सोलन में कोई जॉब करती थी, पचपन सौ या छप्पन सौ की बताई थी दीदी ने अपनी वो कहानी। तो जॉब लाइफ उन्होंने काफ़ी इंजॉय किया है। मैं भी नोना जीजा उधर कहीं पढ़ाई सढ़ाई करते रहे हों या फिर वो भी उधर जो भी था सीन मुझे नहीं क्लियर है, लेकिन दीदी वो अपना टाइम अच्छा मानती हैं। और हाँ, इसके अलावा एक चीज़ और पूछी जाती है कि भाई तुझे यहाँ पे ज़्यादा अच्छा लगता है या फिर वहाँ पे अच्छा लगता है, सिंगल लाइफ या वैसे वाली लाइफ। बग्गी स्पष्ट कर देती है साफ शब्दों में कि देखो मुझे कॉलेज लाइफ इसलिए पसंद थी, तब कोई बर्डन नहीं था, किसी प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, और अब बहुत सारी जिम्मेदारी, बहुत सारी सोचना पड़ता है कि क्या बोलूँ क्या ना बोलूँ, शब्दों को तोलो फिर बोलो, इन सारी चीज़ों को। तो दीदी ने बोला नहीं कि नहीं नहीं तुम मेरे साथ रहती तो बेफिक्र होके बोल सकती हो, तुम्हें कुछ भी सोचना नहीं है। मतलब परेतिन के साथ तुम्हें सोचना पड़ता होगा, मम्मी जी के साथ तुम्हें सोचना ऑफकोर्स पड़ेगा, बग्गे के साथ भी पड़ेगा, लेकिन तुम ना मेरे साथ बेफिक्र होके बोलो क्योंकि मैं तुम्हें जज नहीं करने वाली। यही तौर तरीके हैं दीदी के भड़काने के कि मैं तो बेस्टम बेस्ट हूँ, देखा चार दिन इधर रहना है, मतलब जितने भी दिन रहना हो, तो वही छुटकन्नी। अब यहाँ पर भी इनडायरेक्ट इनकी क्वेरी में छुपा है कि देखो तुम मेरे से तो बेफिक्र होकर दिल खोल के बातें कर सकती हो, मैं तुम्हें जज नहीं करूंगी, तो क्या छुटकन्नी से भी दिल खोल के बातें नहीं कर सकती हो? क्योंकि बग्गी ने तो स्पष्ट बोल दिया कि वहाँ सोचना पड़ता है, इतने सारे रिश्ते, नए रिश्ते, उनको संभालना, उनकी जिम्मेदारी, क्या बोलना है क्या नहीं बोलना। तो यही पैटर्न है हमारी जिज्जी का, और ये पैटर्न कहीं ना कहीं हमारी छुटकन्नी जिज्जी समझ चुकी है, लेकिन बहुत देर हो चुकी। काश कि दीदी ने कुछ पहले समझ लिया होता, हम्म तो शायद आज बुरा लगता है यार, Chhoti didi के लिए बुरा लगता है, क्योंकि सब अपनी अपनी लाइफ में मस्त हैं। अगर आज वो अकेले अपने बच्चे के साथ है तो अपनी नासमझी की वजह से और इन सब के इस प्रकार के ये ऐसे प्ले करते हैं, हर कोई नहीं समझ सकता। लोग तो यही समझेंगे कि नहीं यार ये कितनी अच्छी, कितनी कूल ननद है, है ना, और उसको सोचेंगे यार कितनी टॉक्सिक ननद है, देखो जब देखो मुँह सुजाए रहती है। क्योंकि हम लोगों ने भी वो पैटर्न देखा, हम लोग भी कह चुके हैं कि जब देखो मुंह सुजाए रहती है, पर उसका नेचर वो है। और बग्गी का नेचर दीदी के जैसा है, वो एकदम सीधी साधी वाली चीजें रहती हैं, समझ रहे हो ना मेरे कहने का, वही वाला सीन है। हाँ, लेकिन बग्गी भी अब अपनी मतलब बड़ी वाली ननद से ये सीख रही है अपनी तारीफें करना कि अभी तो मेरे नाइन मंथ ही हुए हैं तो मैं ज़्यादा तो नहीं बोल सकती, पर मेरी लाइफ तो बड़ी अच्छी गई है और मैं घूमती फिरती रही हूँ और घर का भी मैं अपने हिसाब से पूरा सब कुछ संभाल ही ली हूँ, कर लेती थी ना, बोलो बोलो, अब पता नहीं मैं नकचढ़ी तो बिल्कुल भी नहीं हूँ। तो यहाँ पर नकचढ़ी शब्द यूज़ करने की ज़रूरत थी दुपट्टा, नकचढ़ी कौन है? ऐसा भी नहीं कि सवाल में पूछा गया कि आप नकचढ़ी हैं कि नहीं हैं, या फिर अभी आप नकचढ़ी जैसे क्यों रहती, पहले आप नकचढ़ी थी कि नहीं थी। ये नकचढ़ी वाला देखा, ये इसके अंदर की चीजें अब निकल रही हैं। हम्म, नकचढ़ी कौन है फिर आपके घर में, बोलिए बोलिए।
नकचड़ी वाला शब्द क्या यहाँ होना चाहिए था? आप बस बताइएगा कमेंट करके कि यहाँ पे हमारी प्यारी दुपट्टा, भोली भाली दुपट्टा का कहने का तात्पर्य क्या था, नकचड़ी शब्द क्यों यूज़ किया गया? मैं नकचड़ी तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, बाकी हर चीज़ मैं मैनेज कर ही लेती हूँ। आप ही बता दो, काम भी मैं कर ही लेती हूँ सारा। ये सारी चीज़ें बोलने के पीछे इस समय बग्गी का क्या मतलब था? एक चीज़ और स्पष्ट हुई है कि भाई बग्गी ने स्पेशली बोला है कि पहले तो अब मैं चीज़ों को इतना नहीं सोचती थी, लेकिन अब सोचने लग जाती हूँ। और वो चीज़ें मैं मतलब ऐसी कुछ खास चीज़ें नहीं, हाँ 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 दीदी भी बोली बगल में, हाँ हाँ ऐसी कोई बड़ी चीज़ें नहीं है, पर बग्गी बोली हाँ वो आप समझ सकती हैं ना, आप समझ सकती हैं क्योंकि ऑफकोर्स आपको भी तो इतना एक्सपीरियंस हो ही गया है। सोचो यार गाइस, सोचो यहाँ पर क्या किया जा रहा है, किस तरीके से किया जा रहा है। बग्गी ने एक चीज़ और बोली कि दीदी ने स्टार्टिंग की लाइफ में किस तरीके से मैनेज किया है, किस तरीके से चीज़ें उनकी सिचुएशन जो होती थी कैसे मैनेज करती थी, वो चीज़ें वो मुझे बताती हैं तो मुझे बल मिलता है, बहुत ताकत मिलती है। मतलब दीदी अपने उधर की कहानियाँ इन लॉज की, जेठ जेठानी की कंपेयर करके बग्गी को समझाती हैं कि देख तुझे ऐसे मैनेज करना होगा, स्टार्टिंग में होता है। जो डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लासेस होती हैं इसी के रिगार्डिंग होती हैं। और बहुत सारी बातें नोना जिज्जा को भी नहीं पता, ऐसा दीदी ने बताया। आज डिस्कशन होने लगा, वो चीज़ भी निकली थी कि जब तू, मैंने देखा तेरा वीडियो, तू रो रही थी आते वक्त, तो मैं समझ सकती हूँ ये चीज़ें भी मेरे साथ होती थी कि शुरू शुरू में मेरा मन करता था मैं इनके साथ जाऊँ कि यहाँ पर रहूँ। बग्गे से भी हामी भरवाने लगी कि बग्गी बताना, मैं भी ऐसे करती थी ना तेरी बीबी की जैसे। कंपेयर किया जा रहा था, पूछा जा रहा था कि बता भाई तेरी ये लाइफ ज़्यादा अच्छी है कि वो लाइफ। तो बग्गी का कहना था कि मैंने इनको पसंद किया था और मेरी ज़िंदगी का पार्ट है अब ये, तो मुझे यही ज़िंदगी चाहिए थी, तो मैं कैसे कंपेयर कर सकती हूँ। वहाँ मुझे ये सब कुछ ऐसा नहीं चाहिए था, यहाँ पर मुझे चाहिए, तो ऑफकोर्स इनके साथ जो एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी, जो चीज़ें झेलनी पड़ेंगी वो तो मैं झेलूंगी, क्योंकि इनकी खुशी के साथ मेरी खुशी है। अब हाँ, मेरी खुशी में इनकी खुशी है कि नहीं इनको नहीं पता, बग्गी को है, तभी तो वही सॉरी बोलती फिरती है। फिर पुरानी चीज़ों का दुखड़ा भी दीदी ने रोया। बग्गी अब एक नया चीज़ चाह रही, चूँकि ये लोग इंडिपेंडेंट हैं और समाज को बदल रहे हैं, तो बग्गी चाह रही है कि अब एक नया समाज बनना चाहिए जहाँ एक लड़की अपने परिवार के साथ एक महीने रहे, फिर एक जो है ससुराल और मायके में एक एक महीने रहे। लेकिन हमारी दीदी ने नया कुछ बोला है कि या तो फिर जहाँ वो सब लोग रहते हैं वहीं रह ले। हम्म अच्छा, नोना जी उधर रह ले हिमाचल में और बग्गी उधर रह ले कहाँ, बटाला में। वाह रे वाह, वाह रे वाह, क्या क्या नए रूल बनेंगे रे दादा ये धरती पे, और का का ये सब बदलाव करेंगे कुनबासी, आने वाले टाइम में पता चल ही जाएगा। हम्म वैसे दीदी को शीशा देखना भी अलाउ नहीं था, लेगिन पहनना भी अलाउ नहीं था। लेगिंग्स पहनते ही मम्मी गुस्सा आ जाती थी। शीशा देखती थी तो दीदी की मम्मी कहती थी काहे मुंह देख रही, काहे मुंह देख रही है। वाह रे वाह, ये कौन सा रूल है, आज तक हमको समझ में नहीं आया। अरे किसी के मुंह में कुछ लगा बजा हुआ स्कूल कॉलेज जाए से पहले मुंह देखते, मम्मी जी स्कूल जाए से पहले मुंह देखना मना करती थी। मम्मी जी को लग रहा कुछ जानकारी मिल गया होगा।
और उसके बाद एक ही कार्यक्रम हमारी बग्गी का सिलसिला शुरू होता है, रंगारंग तारीफों के पुल। दीदी आपने बहुत कुछ झेला, बहुत कुछ स्ट्रगल किया, आपने बहुत मेहनत करी है। और दीदी के साथ ना अब मेरा चलता रहता है, हम कुछ भी बातें करते रहते पूरा दिन। ऐसा नहीं लगता है कि ना ये मेरी ननद है, ऐसा लगता है फ्रेंड्स है ना। अच्छा परेती ननद लगती होगी, वो भी नकचढ़ी ना, क्योंकि तुमने अभी नकचढ़ी शब्द यूज़ करा था। इनके कहने के तात्पर्य आप लोग समझ ही गए होंगे, इस पॉडकास्ट के बाद भी भयानक कुछ होने वाला है। फिर बात आती है स्टैंड की, है ना, कि भाई स्टैंड कौन लेता कौन नहीं लेता। तो दीदी ने बताया कि स्टार्टिंग में हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें हो जाती थी, लेकिन ये मेरा स्टैंड लेते थे। फिर दीदी को लगा कुछ ज़्यादा ही बोल दिया है, मम्मी जी मुँह नोच देंगी झूठी अंका का। बोली उसका मतलब ही नहीं कि ससुराल में कुछ हो जाए, तो मतलब कोई भी बात होती तो स्टैंड लेते थे। दीदी कहाँ चौराहे पे कोई बात हो जाती थी, चौराहे वाले आपके कौन लगते थे जो आपको बोलते थे, हैं? या फिर कहीं किसी दूसरे शहर में दूसरे गांव में हो जाती थी। दीदी ना दूसरों को बेवकूफ़ समझने की गलती आप मत करिए, आप होशियार हैं ठीक है, हैं, लेकिन दूसरों को गलती <laughs> आपकी यह है कि दूसरों को बेवकूफ़ समझ लेती हैं। बग्गी भी बोली कि हाँ जैसे हम लोगों को घूमना फिरना पसंद है तो उसमें स्टैंड लेते हैं। मम्मी जी बोलती होंगे नहीं जाना तो बोलती हूँ कैसे नहीं, मैं जाऊंगा, ये मेरा काम है और मेरा पैसा उसी से कमाना है। अब तो मैं गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर सिर्फ कार्ड के लिए यूज किया था और पैसा कमाने के लिए तो जाना ही पड़ेगा हम दोनों को घूमने फिरने। तो इस चीज़ में ना बग्गा स्टैंड लेता है। और बातों को सुनो, जाने दो, ये करो वो करो, इधर से सुनो उधर से निकालो, यही सारी चीज़ें। झूठियंका जी आपने बग्गी को तो बोला कि मैं भी तुम्हारे जैसे सेम थी कि अगर किसी की बातें बुरी लगे ससुराल में तो इससे सुनो उससे निकालो, ये सारी चीज़ें आपने Preeti दीदी को तो नहीं बताई थी, हैं? हमारी परेतिन दीदी को भी बता दी होती तो आज उसने इस कान से सुनना था उस कान से निकालना था, लेकिन वहां पे तो तुमने उसको लड़ने के लिए बताया था कि तुझे अपना स्टैंड लेना होगा, तू इंडिपेंडेंट है, तू ये है, तू वो है। ये चालाकियां, बातें तो अभी और भी हैं लेकिन अभी के लिए इतना ही। अभी कुछ बातें और हैं जो करेंगे, कहा कि लंबा हुआ चला जा रहा है, लेकिन असलियत इनके पॉडकास्ट की यही है। अभी आपको और भी बातें पता चलेंगी। चलिए जी, टाटा बाय बाय।